दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं 15 अप्रैल तक गवर्नमेंट ने पूरे इंडिया में पूरी तरीके से लॉकडाउन कर दिया है। आप जहाँ पर है वहीं पर रहने का बोला गया है, बल्कि आप अपने घर से बाहर भी नहीं कर सकते, चाहे कितना भी ज़रूरी काम हो। अगर आप ज़बरदस्ती घर से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं तो इस तरह इस वीडियो में आप देख पा रहे हैं, इस तरह लोगों की पुलिस धुलाई कर रही है। पर दोस्तों, अगर आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी काम है, एक शहर से दूसरे शहर आपको जाना है या फिर आप कहीं फंस गए हैं, आपको अपने घर तक पहुंचना है, तो किस तरह ऑनलाइन आप घर बैठे ही परमिशन गवर्नमेंट से लेकर इजीली जा सकते हैं, इस वीडियो में इसी विषय में बात करते हैं। पर इसके लिए आपके पास अपना निजी वाहन होना ज़रूरी है, क्योंकि ट्रेन, बस, ऑटो रिक्शा पूरी तरीके से सारे वाहन बंद है। तो आपके पास खुद की गाड़ी है तो आप इजीली गवर्नमेंट से परमिशन लेकर किस तरह एक शहर से दूसरे शहर जा सकते हैं, चलिए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। तो दोस्तों, ऑनलाइन आवेदन की सुविधा पूरे इंडिया में अभी शुरू नहीं हुई है। आपको अपने एसडीएम ऑफिस में जाकर अप्लाई करना होगा या वहाँ से जाकर परमिशन लेनी होती है। अगर आपकी डिस्ट्रिक्ट में ऑनलाइन सेवा अवेलेबल है तो अपने डिस्ट्रिक्ट की जो राज्य की वेबसाइट है उसके ऊपर जाकर विजिट करना होगा। तो हमारा डिस्ट्रिक्ट है हनुमानगढ़, तो जिला हनुमानगढ़ डॉट इन हमारी ये वेबसाइट है। इसके ऊपर जैसे ही हम विजिट करते हैं तो यहाँ सबसे ऊपर ऑप्शन आ जाता है यात्रा हेतु ऑनलाइन आवेदन। तो इसके ऊपर क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, यहाँ पर आपको स्ट्रॉन्ग रीज़न देना होता है, वरना आपकी एप्लीकेशन यहाँ पर रिजेक्ट कर दी जाती है। तो आप अपनी जांच या किसी और की जांच करवाने जा रहे हैं, हॉस्पिटल को आपको पर्ची या बिल वो अगर आप यहाँ पर दिखाते हैं तो आपको आसानी से परमिशन मिल जाता है, वरना शादी की या फिर आप कोई ऐसी पार्टी में या घूमने का कुछ और रीज़न देंगे तो आपकी एप्लीकेशन यहाँ पर रिजेक्ट कर दी जाएगी। तो यहाँ वाहन श्रेणी में आपको अपना निजी वाहन का चुनाव करना है, फिर कार है, जीप है, जो भी वाहन लेकर आप जा रहे हैं वो यहाँ पर चुनाव करना है। इसके बाद में आपको वाहन का जो नंबर है वो यहाँ पर डालना है गाड़ी का। इसके बाद में ड्राइवर का नाम यहाँ पर डालना है, जो गाड़ी चला रहा है उसका नाम यहाँ पर आएगा। और इसके बाद में जो परमिशन ले रहा है उसका मोबाइल नंबर डाला जाएगा। उसके बाद में नीचे जो परमिशन मांग रहा है उसका आधार कार्ड डालना है। उसके नीचे उसके राशन कार्ड की संख्या यहाँ पर डाली जाएगी। इसके बाद में दोस्तों जो अनुमति मांग रहा है, जैसे आप कहाँ पर अभी रह रहे हो, आपको अपना करंट एड्रेस डालना है जो कि आधार कार्ड में सेम मैच होना चाहिए। और इसके बाद में आपको अपनी तहसील का चुनाव करना है और तहसील के बाद में आप कहाँ से यात्रा प्रारंभ कर रहे हैं, मतलब कहाँ से कहाँ तक जा रहे हैं, तो जहाँ से आप यात्रा स्टार्ट कर रहे हैं उसका एड्रेस आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद में अगला एड्रेस नीचे आपको कहाँ पर आप जा रहे हो उसका एड्रेस यहाँ पर आपको डालना है। और इसके बाद में आपको रीज़न देना है कि आप शादी में जा रहे हैं या फिर आप बीमारी के कारण जा रहे हैं। तो दोस्तों, बीमारी के कारण में परमिशन यहाँ ईजिली मिल जाती है, तो आप बीमारी का कारण का चुनाव यहाँ पर कीजिए। इसके बाद में यात्रा का विवरण देना है, आप क्यों जा रहे हैं, किसको दवाई दिलाने के लिए जा रहे हैं या फिर आपको कोई ऑपरेशन होने वाला है, किस गंभीर बीमारी है, क्या कुछ है, तो उसकी डिटेल आपको यहाँ पर अच्छी तरीके से आपको साफ-साफ हिंदी या इंग्लिश में आप यहाँ पर लिख सकते हैं।
इसके बाद में नीचे आपसे वैधता पूछेगा कितने दिनों के लिए जा रहे हैं, तो जिस तारीख को आप जा रहे हैं वो तारीख और कब वापस आएंगे वो डेट यहाँ पर आपको चुननी है। और इसके बाद में आपके साथ कौन-कौन जा रहा है, तो आप यहाँ पर किन्हीं चार लोगों का नाम दे सकते हो, पांच लोग आप जा सकते हैं, एक आप खुद हो गए, किन्हीं चार का नाम और आप यहाँ पर दे सकते हो। तो उन सब का नाम और उनका पता आपको यहाँ पर डालना है। और इसके बाद में नीचे यहाँ पर आधार कार्ड की कॉपी आपको यहाँ पर अपलोड करनी है। इसके बाद में आपको यात्रा से संबंधित डॉक्यूमेंट, यानी कि अगर आप दवाई लेने के लिए जा रहे हो तो डॉक्टर की पर्ची हो गई, रिपोर्ट हो गई, तो वो सारी रिपोर्ट्स वगैरह हैं, हॉस्पिटल के बिल हो गए, वो आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। तो आप बहुत सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड कर सकते हो दोस्तों। आपको यहाँ पर चूज़ फाइल के ऊपर क्लिक करना है, फिर अपलोड फाइल के ऊपर जैसे ही क्लिक करते हो वो अपलोड हो जाएगा। फिर आप दूसरा कर दीजिए, तीसरा कर दीजिए। यहाँ पर आप चाहें तो छः सात डॉक्यूमेंट ईजीली यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। और इसके बाद में यहाँ पर मैं ये घोषणा करता हूँ, इसके ऊपर आपको टिक मार्क लगाना है, नीचे सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो इसके बाद में दोस्तों आपको एप्लीकेशन आईडी मिलेगी, इसको आपको लिख कर रख लेना है। इससे आप स्टेटस देख सकते हो दोस्तों। 10 मिनट के अंदर अगर आपको परमिशन मिल रही है तो 10 मिनट के अंदर आपको मिल जाएगी, आपका रिजेक्ट या अप्रूवल 10 मिनट के अंदर हो जाएगा। तो आप उसे स्टेटस भी चेक कर सकते हो। स्टेटस चेक करने के लिए दोबारा से आपको इस वेबसाइट की होम पेज के ऊपर आ जाना है। तो यहाँ पर चेक परमिशन स्टेटस के ऊपर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको जो एक आईडी मिली थी एप्लीकेशन वो डालनी है और आपका आधार कार्ड नंबर यहाँ पर डालना है और सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों अभी यहाँ पर पेंडिंग दिखा रहा है, थोड़ी देर में यहाँ पर ये स्टेटस दिखा देगा कि अगर अप्रूवल हुई है या रिजेक्ट हुई है। अगर अप्रूवल होती है तो यहाँ से आपका एक फॉर्म होता है परमिशन का, वो आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हो। अगर रिजेक्ट होती है तो यहाँ पर रिजेक्टेड लिखा आ जाएगा। तो आप 10 मिनट के बाद में यहाँ पर चेक करेंगे तो ये आपको दिखा देगा। तो इस तरह ये परमिशन लेकर दोस्तों आप एक शहर से दूसरे शहर, एक राज्य से दूसरे राज्य ईजिली जा सकते हो। इसके बारे में आपका कोई और सवाल है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हो। और दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अपनी, अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। Good bye.